जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे, मैंने चैनल पे कई सारी वीडियो डाली, हर एक वीडियो मैंने बताया होगा कहां पे आपके पास इनकम प्रूफ की जरूरत पड़ेगी, कहां पर आपको सिविल स्कोर की जरूरत पड़ेगी, कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, कितना आपको लोन मिल सकता है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, कहां से लोन लेना चाहिए, कहां से नहीं लेना चाहिए, कहां से लेना सही रहेगा, कहां से लेना आपके लिए खराब रहेगा, सब कुछ बताया हुआ है। लेकिन यहां तक मैंने लोगों से पूछा कि भाई आप मुझे कमेंट करके बताना आपकी प्रॉब्लम क्या है, आपको लोन क्यों नहीं मिलता है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे को नजर ये आई, काफी लोगों ने कमेंट करके बताया कि हमारे पास इनकम प्रूफ नहीं है, हमारा सिविल स्कोर बहुत कम है, तो हम लोन कैसे लें, यानी कि बिना इनकम प्रूफ के हम लोन कैसे लें। तो फिलहाल आज मैं एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जानकारी लेकर आया हूं जिस एप्लीकेशन के माध्यम से आप बिना इनकम प्रूफ के लोन ले सकते हो। सिर्फ आपकी एक छोटी सी केवाईसी होनी है, PAN card Aadhaar card number डालना, केवाईसी करना और आपको यहाँ पे लोन का अमाउंट दिखा दिया जिसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर लोगे। तो बताने के लिए मैंने बता दिया, वीडियो यहीं खत्म होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे आपको लेना है, कितना आपको ट्रांसफर करना पड़ेगा, सारी जानकारी ए टू जेड आपको देखने को मिल जाएगी। आपको लोन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसके बारे में भी आपको जानकारी देखने को मिलेगी। सिर्फ आपको करना क्या है, वीडियो में एंड तक बने रहना है ताकि आपको पूरी सही जानकारी मिल जाए। दो चार मिनट में आप शायद दो चार हजार रुपए बचा सकते हो अपने। तो फिलहाल आज हम जिस एप्लीकेशन के बारे में बात कर रहे हैं, मैं उस एप्लीकेशन के बारे में आपको बता देता हूं। सो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है, यहाँ पे देखें branch personal cash loan application. इस एप्लीकेशन अगर हम यहाँ पे डाउनलोड की बात करें तो 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड है। अगर हम रिव्यू की बात करें तो 1 मिलियन प्लस रिव्यू है। रेटिंग की बात करें तो आप देखेंगे 4.5 की रेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी। अगर हम रिव्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे अच्छे खासे लोगों ने रिव्यू दिए हुए हैं, जिसमें कि आपको three star, four star, five star, यहाँ तक एक स्टार भी दिया गया है। लेकिन हम एक स्टार या फोर स्टार से मतलब नहीं रखेंगे, मतलब ये रखेंगे अगर हम खुद से लेते हैं जब लोन तो हमसे क्या मांगा जाता है और हमें कितना लोन यहाँ पे दिया जाता है। एक बात आपको पहले से क्लियर करके चलना चाहूंगा, इस पे हमने एक बार पहले लोन ले चुके हैं और यहाँ पे बिना किसी इनकम प्रूफ के लोन मिल गया था, इसी वजह से हम इस वीडियो को बना रहे हैं। ठीक है, अब मैं आपको सारा कुछ दोबारा से लाइव प्रूफ के साथ दिखा रहा हूं, एक नया लोन अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो सारा कुछ आप यहाँ पे देखेंगे, अच्छा खासा रेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी। बहुत सारे हमने एप्लीकेशन देखी है जहां पर आप देखेंगे रेटिंग आपको सही ढंग से देखने को नहीं मिलती है, लेकिन फिलहाल हमें रेटिंग से मतलब नहीं, हम अपना पर्सनल एक्सपीरियंस निकालेंगे। सो दोस्तों अब यहाँ पे एक सबसे बड़ा सवाल बनता है, अमर भाई हमें यहाँ से कितना लोन मिल सकता है? तो मैं आपको बताना चाहूंगा, आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, पांच सौ रुपए से लेकर के पचास हजार रुपए तक का आपको यहाँ पे लोन मिलता है। यहाँ पे दो चार लाख रुपए का लोन नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पर आपसे कोई इनकम प्रूफ नहीं मांगा जाता है, सिर्फ बेसिक केवाईसी के ऊपर ही आपको यहाँ पे लोन दिया जाता है, इसलिए आपको लोन का अमाउंट कम भी हो सकता है। तो अब फिलहाल हम बात करने वाले हैं एक पॉइंट पे और कि अगर हम इस एप्लीकेशन के बारे में बात करें, आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये एप्लीकेशन एनबीएफसी द्वारा अप्रूव है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी द्वारा अप्रूव्ड ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगी, जिससे सबसे प्लस पॉइंट ये होता है कि आपको हरासमेंट होने के या फ्रॉड होने के चांसेस ना के बराबर रहते हैं। पहली चीज और भी क्लियर करना चाहूंगा कि मैं कोई प्रमोशन वीडियो नहीं बना रहा हूं, जो रियलिटी है मैं वही सारी चीजें बता रहा हूं। अब चलिए बात कर लेते हैं इससे हमें लोन किस तरीके से लेना है, कितना मिलेगा, सारी जानकारी। दोस्तों इस एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया, आप सिंपल से उस पर क्लिक करेंगे, इस एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे।
इसके जस्ट बाद उसको ओपन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर अपनी लैंग्वेज को आप सेलेक्ट कर लेंगे और नीचे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखेंगे आपसे पूछा जाता है क्या आपका ऑलरेडी पहले से यहाँ पर अकाउंट है। अगर आपने कभी अकाउंट बना रखा है तो आप पहले पे क्लिक कर देंगे, अगर आपने कभी अकाउंट नहीं बना रखा तो न्यू वाले पे क्लिक कर देंगे, नीचे वाले पे। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज पे आपसे पूछा जाता है कि आपके कंट्री का क्या नाम है। हमने यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लिया है, आप भी इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके जस्ट बाद आपसे पूछा जाता है कि आप इसको रजिस्ट्रेशन किसके माध्यम से करना चाहते हैं, अपने फोन नंबर के माध्यम से या फेसबुक के माध्यम से। तो फिलहाल आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अपने फोन के नंबर के माध्यम से करना है। तो हमने यहाँ पे रजिस्टर्ड विथ फोन नंबर पे क्लिक कर दिया। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर लेंगे। इसके साथ आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल लेंगे और यहाँ पे आपके नोटिफिकेशन के लिए अलाउ का परमिशन मांगी जाए, जिसको आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है कि जो आप यहाँ पे आप लोन के लिए अप्लाई करने वाले हैं सिर्फ दो मिनट का प्रोसेस होता है, इसको आप इजीली अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने के लिए नीचे देखेंगे आपको एक लोन का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल आप उस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लियरली बिल्कुल मेंशन किया गया कि पांच सौ रुपए से लेकर के पचास हजार रुपए तक का लोन आपको यहाँ पर मिल जाएगा और ये बिल्कुल इंस्टेंटली आपका अप्रूव होता है। ऐसा नहीं आपके लिए बहुत ज्यादा टाइम आपको वेट करने की जरूरत पड़ेगी। इसके अप्लाई करने के लिए सिंपल से नीचे यहाँ पे स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी जिसको आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। इसके जस्ट बाद देखेंगे दोस्तों यहाँ पे बोला जाता है कि आइडेंटिटी प्रूफ आपको देना पड़ेगा, सेल्फी अपलोड करनी पड़ेगी, पैन कार्ड की डिटेल और पर्सनल डिटेल फिलअप करना पड़ेगा। इसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और आपका यहाँ पर वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेते हैं। कंटिन्यू पे जैसे क्लिक करेंगे तो आइडेंटिटी टाइप आप सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आप यहाँ पे कौन से आइडेंटिटी प्रूफ देने वाले हैं, जैसे कि आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड। तो फिलहाल हम यहाँ पे आधार कार्ड देने वाले हैं, हमने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया है। इसके जस्ट बाद हमें यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी एक सेल्फी अपलोड करनी है, अपने यहाँ पे अपनी सेल्फी को अपलोड कर लेंगे। दोस्तों सेल्फी अपलोड करने के बाद जैसे अपने नेक्स्ट पेज पे आप आएंगे तो यहाँ पर आपके आधार कार्ड से जो भी डाटा है, जैसे आपका नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, ये सारा कुछ यहाँ पे ले लिया जाएगा। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर इंटर कर देना है और नीचे जो आपका एड्रेस, अपने एड्रेस को आप यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। इसके जस्ट बाद देखें दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी इंटर कर लेना है, टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करना और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखें जो करंट इनकम टाइप्स है, आप सिंपल से उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको बताना पड़ेगा कि आप एक सैलरी पर्सन है, सेल्फ एम्प्लॉयर है या अनएम्प्लॉयड है, या फिर आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे मान लीजिए हो सकता है आप एक स्टूडेंट हो, आप उस कैटेगरी में नहीं आ रहे हो, तो यहाँ पे आप उसको अदर भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर अपना सैलरी सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद जो मंथली इनकम है, आपसे मंथली इनकम पूछी जाती है कितनी है, मतलब दस हजार रुपए से कम है या दस हजार रुपए से लेकर बीस हजार के बीच में या बीस हजार रुपए से ज्यादा की है, जितना भी आपकी इनकम होगी आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके जस्ट बाद आपको सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, जिस बैंक के अकाउंट में आप पैसे को लेना चाहते हैं, सिंपल सा आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे और जिस बैंक अकाउंट में आप पैसे को लेने वाले हैं उस बैंक अकाउंट का यहाँ पे नंबर एंटर कर देंगे, सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखेंगे दोस्तों आपका फाइनल अमाउंट दिखा दिया जाता है कि आप कितने लोन के लिए यहाँ पर एलिजिबल हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पर अभी तक कोई भी इनकम प्रूफ वगैरह आपसे अपलोड करने के लिए नहीं बोला गया कि नहीं भाई आप यहाँ पे अपलोड करो, आपकी उतनी इनकम रहेगी, सैलरी स्लिप रहेगी या फिर आप यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट दिखाओगे उसके बाद ही अप्रूव होगा, ऐसा नहीं, बल्कि सिर्फ केवाईसी आपकी नॉर्मल थी, उस केवाईसी के बिहाफ पे आप देखेंगे यहाँ पर आपको पंद्रह हजार रुपए लोन के लिए हमें अप्रूव कर दिया गया।
अब यहाँ पे जो भी लोन दिखाया गया उसके नीचे आप देखें कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, सिंपल आप उस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट लोन टर्म, इस पे सिंपल आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है कि जो आपका लोन का अमाउंट है आप उसको कितने समय तक के लिए ले सकते हैं। पहला ट्यूनर टाइम आप देखेंगे आपको यहाँ पे बासठ दिन का मिलता है, यानी करीब आप दो महीने का टाइम मिल जाएगा। पहला आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जिसके आगे आपको यहाँ पे ईएमआई भी दिखाई दी गई और आप टोटल कितना रीपेमेंट करेंगे वो भी दिखा दिया गया है। हालांकि सारा कुछ हम कैलकुलेशन करके देखेंगे कितना महंगा पड़ता है वो आगे चल के। और यहाँ पर बात करें जो दूसरा आपको दिखाया जा रहा है ऑप्शन कि एक सौ बीस दिन, यानी कि आप यहाँ पे सीधे सीधे चार महीने के लिए ले सकते हैं। चार महीने में आपको कितना फालतू देना पड़ेगा, तो आप देखें करीब दो हज़ार फालतू देना पड़ेगा। इसी तरीके से आप इसको छह महीने के भी लेना चाहें तो आप छह महीने के लिए भी लोन को ले सकते हैं। फिलहाल मुझे ऐसा लगता है कि यार लोन का अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं है, हम इसे दो महीने में पे कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ दो महीने के लिए सेलेक्ट करेंगे, यानी कि सिर्फ बासठ दिन के लिए सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ जब हम बासठ दिन के लिए सेलेक्ट कर रहे हैं तो ध्यान से देखिएगा आपसे कितना एक्स्ट्रा पैसा लिया जाए, क्या क्या चीज़ लिया जा रहा है। प्रोसेसिंग फीस प्लस जीएसटी की बात करें तो एक हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपये ली जा रही है और जो बैंक अकाउंट में आपका अमाउंट आएगा वो तेरह हज़ार नौ सौ बाईस रुपये आएगा। जो इंटरेस्ट की बात करें तो एक हज़ार दस रुपये आपका इंटरेस्ट लगेगा और जो टोटल ड्यू टोटल ड्यू आप इनको पे कर रहे हो बासठ दिन में वो होगा आपका सोलह हज़ार दस रुपया। तो इस तरीके से देखेंगे आपको ये लोन इस तरीके से मिलेगा, इतना महंगा इतना सस्ता रहेगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो बताना, मैं आपको यहाँ पे एक बार कैलकुलेशन करके दिखा दूंगा। फिलहाल आपको यहाँ पे सारा कुछ चेक कर लेना है, इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखेंगे फिनिश लोन एप्लीकेशन, सिंपल से आप इस पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखेंगे आपको सारी डिटेल दिखा दी जाती है, जो भी आपने यहाँ पे लोन का अमाउंट लिया हुआ है, ये जितना भी कितने समय तक के लिए लिया, मतलब लास्ट पेज है, सारा कुछ आपने यहाँ पे देख लिया। और देखेंगे आपका लोन का अमाउंट यहाँ पर अप्रूव हो चुका है और अगले 12 घंटे के अंदर अंदर आपका लोन का अमाउंट जो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। और यहाँ पे इसको ऑटो डेबिट आप सेट कर सकते हैं, जिस बैंक अकाउंट से आपका पैसा रिसीव किया जा रहा है, यानी कि आपने जिस बैंक अपने अकाउंट में पैसा लिया हुआ है उसी में ऑटो डेबिट सेट कर लेंगे तो ऑटोमेटिक दो किस्तें रहेंगे वो यहाँ पे कट जाएंगे, कहीं पर आपको जाने के जाकर पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओवरऑल दोस्तों अगर मैं इस एप्लीकेशन के बारे में बात करूं तो यहाँ पर आप पांच सौ रुपए से लेकर के पचास हजार रुपए तक का लोन ले सकते हो। ये सारा कुछ डिपेंड करेगा आपके एलिजिबिलिटी पे, जितना अच्छा आपका सिविल स्कोर रहेगा उतना ज्यादा आपको यहाँ पे लोन मिलने के चांसेस होते हैं। फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा, आप सोच रहे हो यार कितना महंगा पड़ा कितना सस्ता पड़ा। जैसे अगर पंद्रह हज़ार रुपये का हमें जब लोन मिल रहा था तो हमने सोचा यार चलो इसको हम दो महीने में वापस कर देंगे, हमने सिर्फ दो महीने का टाइम लिया, लेकिन दो महीने हमें कितना महंगा पड़ा मैं आपको बता देता हूँ। आपको ऐसा लग रहा हो सिर्फ यहाँ पर एक हज़ार दस रुपये ही महंगा पड़ा, ऐसा बिल्कुल नहीं, बल्कि इससे ज़्यादा महंगा पड़ा। कितना महंगा पड़ा मैं आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन करके दिखाता हूं ताकि आपको एक आइडिया लग सके अगर आप इससे कम ज़्यादा का अमाउंट लेते हैं तो आपको कितना महंगा पड़ेगा। सो दोस्तों देखेंगे कि हम इनको जो टोटल पे करते हैं वो करते हैं यहाँ पे सोलह हज़ार दस रुपया, और जो हमारे बैंक अकाउंट में आता है हम उसको ही गिनेंगे। यहाँ पे ऐसा नहीं भाई पंद्रह हज़ार रुपये गिनेंगे, हमारा पंद्रह हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में तो आ ही नहीं रहा। हमारे बैंक अकाउंट में जो आता है वो तेरह हज़ार आठ सौ बाईस रुपया आता है। तो इस तरीके से देखेंगे दो हज़ार एक सौ अट्ठासी रुपये हम इनको फालतू पे करते हैं सिर्फ दो महीने के लिए अगर लोन लेते हैं, वो भी सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये। तो इस तरीके से देखें बहुत ज़्यादा सस्ता नहीं है, महंगा है। देखिए ऐसा मेरा कोई भी मकसद नहीं है कि आप सिर्फ लोन ले लो वहाँ पे महंगा मिल रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि मेरा कहना यह रहेगा अगर आपको इमरजेंसी है, कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा, कहीं से पैसे की व्यवस्था नहीं हो पा रही है, तब आप एक बार लोन के लिए यहाँ से ट्राई कर सकते हो। ये स्पेशली मैंने उनके लिए वीडियो बनाई जो काफ़ी लोग कहते हैं अब मेरे पास कोई इनकम प्रूफ नहीं है, मेरे को दस बीस हज़ार रुपये जरूरत है, कहाँ से मैं ले सकता हूँ। स्पेशली मैंने उनके लिए वीडियो बनाई हुई है। मुझे लगता है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ नया सीखने जानने को मिला होगा। हो सकता है शायद मेरी एक छोटी सी कोशिश की वजह से आपका काम बन जाए। तो इस बात के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको कितने लोन की जरूरत है, आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।